एवरीवन, नमस्कार, welcome back again to Proxy Gyan. मैं आपका एजुकेटर सैयद शाहबाज दिल से स्वागत करता हूं हमारे Proxy Gyan यूट्यूब चैनल पे। तो आज का जो हम, अ, वीडियो जो है दोस्तों वो डेली Current Affairs के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमने कल से जो है हर रोज़, अ, एक Current Affairs के सीरीज़ को शुरुआत की है। ऑलरेडी मैंने सेकेंड मई के जो इम्पोर्टेंट Current Affairs है उसको बता दिया, तो आज हम पढ़ेंगे थर्ड मई के इंपॉर्टेंट Current Affairs दोस्तों। ओके, सो डेली डेली ये वीडियो आता रहेगा, लाइव जाएगा आपको नाइन पी एम को, प्रीमियर रखेंगे हम लोग, ओके, जिसमें हम एम सी क्यू फॉर्म्स में आपको सारे Current Affairs बताऊंगा जो कि इम्पॉर्टेंट है और जो रिसेंटली हुए हैं। इसके अलावा भी हम लोग स्पीडी Current Affairs की किताब भी शुरू करेंगे, डोंट वरी, राइट, अ, क्योंकि उसकी वजह से जो है, अ, कई सारे बच्चे वो भी, अ, देखते हैं, उनके लिए भी मैं वो सीरीज़ बना के लेकर आऊँगा। उसके अलावा भी हमारे डेली Current Affairs की सीरीज़ भी चालू रहेगी। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप EPFO की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल पे फ्री कोर्स प्रोवाइड किया जा रहा है, अ, <coughs> जहाँ पे मेरे द्वारा और हमारे जो दूसरे एजुकेटर हैं हर्ष जी, उनके द्वारा EPFO का जितना भी सिलेबस है वो फ्री में आपको कवर करेंगे। हंड्रेड परसेंट सिलेबस कवरेज रहेगा। ऐसा नहीं कि आपको सिर्फ एक वीडियो, अ, फ्री दिखा के सारा कुछ पेड कोर्स करेंगे, आपको सारा का सारा ये फ्री कोर्स से आएगा, अ, जिसमें हमने इंडियन पॉलिटी कवर कर लिया, इंडियन इकोनॉमी कवर कर लिया है, इंडस्ट्रियल रिलेशन, लेबर लॉस आपको मिल जाएंगे वीडियोस, राइट, इंग्लिश के वीडियोस आ रहे हैं अभी, तो थोड़े बहुत सब्जेक्ट्स बचे हैं, बट डोंट वरी, अ, सिलेबस से जो एग्ज़ाम है उससे पहले पहले सारा सिलेबस आपको कवर कर दिया जाएगा। ओके, तो अभी तक आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो सेपरेट प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी हमारे चैनल पे, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं दोस्तों। ओके, तो let's start with today's first question. तो what decision did India make regarding International Civil Aviation Organisation carbon offsetting and reduction scheme, okay, for the international aviation and long term aspiration goal. तो रिसेंटली क्या हुआ था, सो इंडिया की एक मीटिंग हुई थी दोस्तों विथ इंटरनेशनल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के साथ, तो वहाँ पे उन्होंने एक लॉन्ग टर्म एस्पिरेशनल गोल्स को सेट किया है। तो उस डिसीजन के बारे में क्या है वो आपको पूछा जा रहा है। तो फर्स्ट है जो option A is the right answer, India will participate in the CORSIA and L T A G from two thousand twenty seven. Okay, so दो हज़ार सत्ताईस से लेके सो इंडिया जो है अभी इनके जो भी मीटिंग्स होते हैं वहाँ पे पार्टिसिपेट करेगा। हम सारे गोल्स को, अ, डिसीजंस को डिस्कस करेंगे दोस्तों, किस तरह से हम लोग, अ, कार्बन को रिड्यूस कर सकते हैं, कार्बन ऑफसेटिंग में काम कर सकते हैं, right. So Indian government has announced that it will participate in the India International Civil Aviation Organisation carbon offsetting and reduction scheme from two thousand twenty seven. ये इंपॉर्टेंट डेट है, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who has been appointed as the Chief Justice of Calcutta High Court?
अपॉइंटमेंट जो है आपको हर एग्जाम में एक या दो क्वेश्चंस तो मिलते ही रहते हैं, तो जितने भी मैं आपको अपॉइंटमेंट बता रहा हूँ तो उसको आप अच्छे से ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगर आप चाहते हैं तो उसके सेपरेट नोट्स बना लीजिए। जब एक मंथ एंड होगा ना तो आपके पास सारे अपॉइंटमेंट्स का एक, अ, पूरा एक नोट्स रहेगा, सारे ऑबिचुरीज का एक नोट्स रहेगा, ताकि आपको ईजी होगा दोस्तों रिवीजन में, राइट। सो रिसेंटली किसको अपॉइंट किया गया है, तो करेक्ट आंसर है इस ऑप्शन ये justice T S Sivagnanam. Okay, so Indian government has officially announced the appointment of Justice T S Sivagnanam as the Chief Justice of Calcutta High Court. Okay, so Calcutta High Court की बात करें तो it is one of the oldest High Court है दोस्तों and most prestigious High Court है। इसको एस्टैब्लिश किया गया था 1862 में, याद रख लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट है। कलकत्ता हाई कोर्ट को कब एस्टैब्लिश किया गया था? 1862 में under Indian high courts act. ये बहुत कम लोगों को पता होता है। ईयर तो आप सभी लोग जानते होंगे, बट कौन से एक्ट के तहत इसको एस्टैब्लिश किया गया था वो भी इंपॉर्टेंट है। It establish under Indian high courts act, right. And ये जो है कलकत्ता हाई कोर्ट कौन से जुरिस्डिक्शन को संभालता है? एक तो कलकत्ता का हो गया एंड दूसरा अंडमान निकोबार आइलैंड का भी यही लोग देखते हैं दोस्तों। ओके, ये भी इंपॉर्टेंट याद रखिए, अंडमान निकोबार आइलैंड का भी कलकत्ता हाई कोर्ट ही संभालता है। सो, अभी तक जो है इसका आपको it has 72 जज इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस है, राइट। एंड अब कलकत्ता हाई कोर्ट आपने देखा होगा, अगर आपने वेस्ट बंगाल विजिट किया होगा तो उसका आर्किटेक्चर बहुत ही अच्छा होता है, राइट। हेरिटेज बिल्डिंग की तरह बहुत ही <coughs> अच्छे से डेवलप किया है वहाँ के म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन ने, right. And it is also home to several legal institution including bar library club आपको देखने को मिलेगी। तो बहुत ही अच्छा इन्होंने आर्किटेक्चर वहाँ पे डेवलप किया गया है, राइट। तो चलिए, so justice T S Sivagnanam को जो है रिसेंटली चीफ जस्टिस अपॉइंट किया गया है कलकत्ता हाई कोर्ट के। क्लियर? चलिए नेक्स्ट है, who which two companies have signed a supplementary joint venture agreement to develop nuclear projects in India. That is also very very important. So nuclear projects India में, अ, डेवलप करने के लिए कौन से ऐसे ऑर्गेनाइजेशन है दो जिन्होंने, अ, कंबाइंड अग्रीमेंट साइन किया है, ये आपको पूछ रहे हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन है national thermal power corporation and nuclear power corporation of India limited. Clear? चलिए, so national thermal power corporation, NTPC and NPCIL have signed an supplementary joint venture agreement to develop a nuclear projects in India. इसके अलावा भी इनके ज़रिए से एक दो इम्पॉर्टेंट और प्रोजेक्ट्स भी, अ, लॉन्च किए जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है Chutka and Mani Banswara nuclear power project. Okay, कौन सा है? चुटका, मैं लिख के दिखा देता हूँ। ओके, चुटका एंड माही माही बंसवारा, ओके, याद रख लीजिए, nuclear power project will be implemented through a joint venture जिसका नाम है अश्विनी दोस्तों, यहाँ देख लीजिए, okay, Ashwini. The Chutka project expected to cost approximately 25,000 crore का ये प्रोजेक्ट रहेगा, ओके, एंड माही बंसवारा जो प्रोजेक्ट है वो 50,000 करोड़ का रहेगा दोस्तों। ये, ये भी जो है प्रोजेक्ट्स ये दोनों मिलके ही ये जॉइंट वेंचर से ही इसको डेवलप किया गया है। और उसके अलावा भी क-, 10 रिएक्टर्स को अप्रूव किया गया है इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, जो कि कर्नाटक में आएंगे, Gorakhpur, okay, Madhya Pradesh, and 4 reactors will be install at Mahi Banswara जो कि राजस्थान में है। क्लियर हो गया? तो अभी, अभी आप देखेंगे at present the share of nuclear power in India electricity mix is only 2%। अभी आप देखेंगे जो न्यूक्लियर पावर का जो शेयर होता है ना हमारे, अ, इंडिया में जो इस्तेमाल किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी के लिए, वो सिर्फ 2% है। हम इसको इंक्रीज़ करना है अभी, right. India has 6,780 megawatt install capacity of nuclear power plants. Clear? तो चलिए थोड़े बेसिक पॉइंट्स है जो आपको याद रखना है। नेक्स्ट है what was the change of the volume and value of UPI transaction in April 2023 according to the National Payment Corporation of India. ये भी इंपॉर्टेंट news है, बैंकिंग के रिलेटेड news है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों option C, the transaction volume and value both decrease compare to the previous month. Okay, so National Payment Corporation of India जो कि यूपीआई मंथली प्रोडक्ट स्टैटिस्टिक्स को निकालता रहता है, वो रिपोर्ट्स को, it reported a decline in the volume and value of UPI transaction in April 2023. The transaction volume declined 7.96% month on month दोस्तों। तो उसका वो टोटल कितना रहेगा, 796.29 करोड़ तो हम आ चुके हैं। Okay, while the transaction value was declined to 9.51%, जो कि टोटल होता है हमको 12.71 लाख करोड़। ओके, तो इतना डिक्लाइन <coughs> हमको देखने को मिला है इन मंथ ऑन मंथ, क्योंकि हर मंथ ही अपनी, अ, स्टैटिस्टिक्स प्रोडक्ट रिपोर्ट को निकालते रहते हैं, तो उसमें हमको पता चलता है कि कितना डिक्रीज हुआ है और क्या-क्या स्टेप्स इन्होंने लिए हैं, सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है दोस्तों। ओके, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं जो यूपीआई का जो स्कोप है बहुत ही वाइड स्कोप माना जाता है, कहाँ पे भी जाओ आप यूपीआई ट्रांजैक्शंस करते हैं, एक गेम चेंजर की तरह इसको इस्तेमाल किया गया था दोस्तों, right. But still we need to work hard, और हमको जो है यूपीआई पेमेंट इंटरफेस को और भी अवेयरनेस लाना है पब्लिक में, right, because it is a single mobile application जहाँ पे सारे यूज़र जो है अपने डिफरेंट bank अकाउंट्स को यूज़ करके वेरियस ट्रांजैक्शंस को ये करते हैं। And this platform will also feature including money transfer through mobile devices, bill payments आप कर सकते हैं, काउंटर पेमेंट्स कर सकते हैं, क्यूआर बेस्ड पेमेंट कर सकते हैं, राइट। तो बहुत सारे, और इंडिया ने तो अभी रूपे क्रेडिट कार्ड्स भी निकालना शुरू कर दिया जो कि यूपीआई को लिंक है। आपने भीम अगर इंस्टॉल किया हो तो आपको हर बार वो ऐड आता होगा, राइट, रूपे क्रेडिट कार्ड्स के बारे में।
तो ऑलरेडी कई सारे ऐसे अकाउंट्स है जो लिंक हो चुके हैं, but still we are facing the decline, तो RBI is working on it. चलिए नेक्स्ट देखते हैं, what is the decision made during the latest meeting of the internal governmental commission on trade economic scientific technology and cultural cooperation. बहुत बड़ा अब्रीविएशन है बिटवीन इंडिया एंड रशिया। तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन है to explore the possibility of accepting each other payment cards RuPay and Mir for hassle free payments between the two countries. Okay, तो रिसेंटली मैं हम और रशिया ने एक अग्रीमेंट को साइन किया है to explore the possibility of accepting each other payment cards. हमारा रुपे है, आप सभी लोग जानते हैं, और उनका क्या है दोस्तों, मिर है, एम आई आर मिर, ताकि दोनों कंट्रीज के बीच में एक hassle free payment system develop किया जाए। तो रिसेंटली हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर है जयशंकर और उनके जो रशिया के डिप्यूटी मिनिस्टर है जिनका नाम है डेनिस, याद रख लीजिए। सो दोनों ने मिलकर इस अग्रीमेंट को साइन किया है दोस्तों। कहाँ पे साइन किया है, डिसीजन कहाँ पे लिया गया था, on internal governmental commission on trade economic and scientific technology. ठीक है, तो इससे बेनिफिट्स क्या मिलते हैं आपको? देखिए, अगर कोई कार्ड्स अगर म्यूचुअल एक्सेप्टेंस होना तो दोनों के सिटीजन्स के लिए ईजी हो जाता है। अगर क्रॉस बॉर्डर में पेमेंट्स करना हो तो they, they people can use our RuPay cards and we can use their Mir cards. Okay, तो स्विफ्ट नेटवर्क में जो है we can have a easily access, so easily हम इसको कर सकते हैं दोस्तों, राइट। सो बोथ कंट्रीज भी ये भी एग्री कर लिया है कि वो रशियन फाइनेंशियल मैसेजिंग सिस्टम को और जो फाइनेंशियल बैंक ऑफ रशिया का जो होता है क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स उसको एक्सेप्ट करेंगे and we will have an in hassle free transaction for the citizens दोस्तों, राइट। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए सारा कुछ लिखा हुआ है जो मैंने आपको अभी अभी एक्सप्लेन किया। So according to the S and P global India manufacturing P M I report, what was the P M I figure for India's manufacturing sector in 2023? Okay, so manufacturing sector में जो पी एम आई का रैंक है वो आपको पूछा जा रहा है कितना था हमारा। तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन है 57.2 पी एम आई दोस्तों। Okay, so India's manufacturing purchasing power manager index surged to 4 month high 57.2 in April according to S&P Global India Manufacturing PMI report हो गया। क्लियर। चलिए नेक्स्ट, what is अ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वैल्यू आपको पूछ सकते हैं एग्जाम में, याद रख लीजिएगा। एंड कौन रिलीज करते हैं रिपोर्ट, किसके रिपोर्ट के अकॉर्डिंग है वो भी आपको पूछा जा सकता है। What is the gross GST revenue collected by India for April 2023? तो ऑप्शन है one lakh eighty seven thousand thirty five crore दोस्तों। ओके, सो इंडिया का जो ग्रॉस जीएसटी रेवेन्यू है फॉर अप्रैल 2023 reached a record high of one lakh eighty seven thousand thirty five crore, जो कि 12% इंक्रीज है फ्रॉम लास्ट ईयर। कितना? 12% इंक्रीज हमको देखने को मिला। एंड हाईएस्ट टैली टैक्स ऑफ 1.67 लाख करोड़ for the month. The main reason अगर आप मुझे पूछेंगे तो रिवाइवल ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी दोस्तों, इसके पर भी मैंने एक्चुअली क्वेश्चन बनाया था एक MCQ. So revival of economic activity जो इंडियन गवर्नमेंट ने देखा है आफ्टर कोविड नाइन्टीन, उसके वजह से जो है हमको जीएसटी रेवेन्यू कलेक्शंस बहुत ही ज़्यादा हुए हैं, जो कि 12% है when compare to the last year. Okay, चलिए Next, what is a new GST rule that business with an annual turnover of 100 crore or more need to abide from May first 2023? तो नए जीएसटी रेगुलेशंस लाए गए हैं दोस्तों, जिनका भी बिजनेसेस का टर्नओवर 100 करोड़ से ज़्यादा होता है तो उनके लिए थोड़े रूल्स चेंज किए। तो करेक्ट आंसर है to upload electronic invoices on the invoice registration portal within seven days of their issues. Okay, तो मई फर्स्ट से ये लागू हो जाएगा, यानी ऑलरेडी हो चुका है। Business with an annual turnover of hundred crore or more will be required to abide a new GST rule. तो इन लोगों को कंपलसरी बना दिया गया है कि वो इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइसेस को अपलोड किया जाए within seven days of their issue. The IRP is utilized to validate this invoice which are actually genuine and to assign them a unique reference number for GST purpose. जैसे ही वो लोग एक रजिस्ट्रेशन पोर्टल में इनवॉइसेस को अपलोड करेंगे ना, okay, so they will you know generate a unique reference number for the GST purposes. ठीक है, तो स्टार्टिंग मई फर्स्ट से ऑलरेडी हो चुका है। नेक्स्ट who has been और याद रख लीजिए कितना टर्नओवर होना चाहिए, हंड्रेड करोड़ से ज़्यादा जो टर्नओवर होता है ना बिजनेसेस का, उनके लिए ये रूल्स लागू है। अगर उसके लेस देन है तो this rule will not applicable. Next, who has taken charge as the commander in chief of Andaman Nicobar command की बात करें तो करेक्ट आंसर है इसका option C, air marshal Saju Balakrishnan ji को इनका कमांड दिया गया है दोस्तों, अंडमान निकोबार के command which is India's only tri services command. तो पहले लेफ्टिनेंट जनरल अजय सिंह थे, अब इनकी प्लेस में जो है एयर मार्शल साजू बालाकृष्णन जी आएंगे दोस्तों। क्लियर? चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। So which Indian naval ship arrived in Singapore to participate in the ASEAN and India maritime exercise की बात करें तो ऑप्शन है सतपुरा एंड दिल्ली हो गया। Okay, Satpura and Delhi. So Indian naval ship Satpura and Delhi led by कौन? आर ए डी एम जो कि गुरुचरण सिंह है, उन्होंने सिंगापुर अराइव किया to participate in the inaugural ASEAN India maritime exercise, जिसे हम ए I M A two thousand twenty three भी कहते हैं दोस्तों। तो कौन से <clears throat> से आए थे हम लोग? सतपुरा एंड दिल्ली से आए थे नेवल शिप्स के। Okay, what was emphasized by Science 20 during the thematic conference on universal holistic health in Bangaram Island? तो करेक्ट आंसर है इसका option B, the significance of incorporating traditional healing practices into modern health care systems. Okay, so science 20 एक ओपन सेशन हुआ था जो कि thematic conference on universal holistic health in Bangaram Island. So they emphasis की इंपॉर्टेंस बताया गया incorporating of traditional healing practices, किस तरह से हमारे जो मॉडर्न हेल्थ केयर सिस्टम आप देख रहे हैं ना, उसको हम इनकी जो हीलिंग प्रैक्टिसेस उसको कंबाइन करके हमारे कल्चरल वैल्यूज़ को भी जिंदा कर सकते हैं, as well as we will also have an improvement in our health system and wellbeing. तो ये एक्चुअली डिस्कस किया गया था इस कॉन्फ्रेंस में दोस्तों।
Clear? So who has been awarded the Leipzig Book Prize for the European Understanding in 2023? तो करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन है मैरिया स्टेपनोवा दोस्तों। ओके, सो मैरियन स्टेपनोवा जो कि एक रिनोड रशियन राइटर हैं, currently residing in Berlin, has been awarded the Leipzig Book Prize for European Understanding in 2023 for her volume of poetry Girls Without Clothes. Okay, नाम भी याद रख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Which sensitively explores the often concealed violence against women, किस तरह से वायलेंस किया जाता है वुमेन्स के खिलाफ, उसके बारे में इन्होंने किताब लिखी थी। एक पोएट्री, वॉल्यूम ऑफ पोएट्री है एक्चुअली, उनको एक अवार्ड दिया गया है जिसे हम कहते हैं Leipzig Book Prize for European Understanding in 2023। Okay, next, who announce her retirement from table tennis? Option है कसुमा इशिकावा। सो जापानीज के एक टेबल टेनिस प्लेयर हैं Kazuma Ishikawa, announce her retirement from the sport. She won 3 women's team medals in 3 consecutive Olympic Games, जो कि जापान में, अ, हेल्प हुआ था in 2012 London, bronze, uh, in Rio 2016 and silver in Tokyo दोस्तों। She also won 5 national women single championship. तो याद रख लीजिए कसुमा इशिकावा कौन से कंट्री के प्लेयर हैं? जापानीज के प्लेयर हैं। उन्होंने अपना रिटायरमेंट को, अ, अनाउंस किया है। और ये भी इस तरह से भी आपको पूछ सकता है कि Kasumi Ishikawa is related to which sports, तो she is related to table tennis दोस्तों। ओके, इस तरह से भी आपको क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है, what is the name of the solo non stop yacht race around the world that commander Abhilasha Tomy participated in? तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन है गोल्डन ग्लोब रेस दोस्तों। सो, हमारे जो इंडियन सेलर कमांडर है Abhilasha Tomy participated in the Golden Globe Race, जो कि एक सोलो नॉन स्टॉप याट है। Okay, he declare his participation March 2022 and set sail on September 4 2022। Right, चलिए, what is GMB driver दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये tool to improve the detection of cancer causing tumours in brain and spinal cord. ये एक्चुअली आजकल में बहुत न्यूज़ में रहा है जीएमडी ड्राइवर, तो आपको पूछ सकते हैं कि, अ, GMB driver which is recently news is associated with, इस तरह से आपको क्वेश्चन बना सकते हैं। तो एक टूल है जो इम्प्रूव किया गया ताकि कैंसर काजिंग ट्यूमर्स को जो ब्रेन में और स्पाइनल कॉर्ड में होता है ना, उसको हम डिटेक्ट कर पाएँ दोस्तों। ओके, और किसने डेवलप किया है? The researchers at Indian Institute of Madras, याद रख लीजिए आईआईटी मद्रास के जो रिसर्चर्स हैं वहाँ पे उन लोगों ने डेवलप किया। एक machine learning based computational tool है to improve the detection of cancer causing tumours in the brain and spinal cord. Okay, तो एआई बेस्ड आप समझ सकते हैं इसको, मशीन लर्निंग बेस्ड कहा गया है, तो ऑब्वियसली ये एआई बेस्ड ही होगा। आजकल एआई के बहुत चल रहे हैं मार्केट में। ओके, सो आईआईटी मद्रास के जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने इसको एस्टैब्लिश किया। And this tool is freely accessible and primarily developed to identify driver mutation and passenger mutation in glioblastoma, a rapidly proliferating tumour. Okay, तो क्या वो चीज़ है जो हमारे बॉडी में जो ये ट्यूमर को डेवलप कर रही है, किस तरह से म्यूटेट हो रहा है, सब कुछ आप जान सकते हैं इस machine learning based computational tool की मदद से। Okay, next, what is the significance of World Tuna Day? तो ऑप्शन है to raise awareness about importance of tuna fish and to promote sustainable fishing practices दोस्तों। ओके, क्योंकि world tuna day May second को हर बार सेलिब्रेट किया जाता है, याद रख लीजिए मई सेकेंड को।
So World Tuna Day will be celebrated to raise awareness about the importance of tuna fish, promote sustainable fishing practices. Tuna is a popular fish species that is widely consumed around the world and it plays a very crucial role in marine ecosystem. Right. Okay. This data represent that accomplishment of fishing communities, scientists and environmentalists uh, who collaborated to safeguard the tuna schools around the globe and develop a sustainable fishing दोस्तों। Okay. और दिसंबर 2016 में हम लोगों ने डिसाइड किया था यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली कि हम लोग एक ऑफिशियल वर्ल्ड टूना डे मनाएंगे हर साल ऑन मे सेकेंड। ओके, ये भी याद रख लीजिए, ऑन मे सेकेंड को मनाया जाता है। तो चलिए नेक्स्ट है who was Arun Gandhi. So option A Indian American activist, speaker and writer. तो ये अरुण गांधी जी जो है इसीलिए news में है क्योंकि रिसेंटली इनका देहांत हो गया है दोस्तों। The only grandson of Mahatma Gandhi, okay, and followed his grandfather footstep as an activist, speaker and writer. He was known for his promoting non violence and social justice. तो रिसेंटली इनका देहांत हो गया है तो इसीलिए news में है, याद रख लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सो नेक्स्ट है who was Ranajit Guha. सो ये ऑबिचुरीज की मैं बात कर रहा हूँ। रणजीत गुहा जो है एक रेनाउंड हिस्टोरियन है। Okay, option A is the right answer. Historian है who passed away at the age of hundred. He was born in present day Bangladesh and later studied and taught her various institution, taught at various institutions in India and abroad. One of his well-known books is Elementary Aspects of Peasant Insurgency in Colonial India. तो इनका किताब जो वेरी फेमस किताब है वो भी याद रख लीजिए, क्योंकि एग्जामिनर अगर ट्विस्ट करके पूछे क्वेश्चन को तो आप इसको आंसर कर पाएंगे दोस्तों कि ये जो एलिमेंट्री एस्पेक्ट्स ऑफ पीजेंट है किसने लिखी थी, रणजीत गुहा जी ने लिखी थी। रिसेंटली इनका भी देहांत हो गया है, राइट। ये अभी जो प्रेजेंट डे बांग्लादेश है वहाँ पे उनका जन्म हुआ था दोस्तों। बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस में उन्होंने पढ़ाया इंडिया और अब्रॉड में, और जो फेमस किताब है वो भी मैंने आपको बता दिया है। Okay, so this is about today's current affairs. जो भी इंपॉर्टेंट है हम लोगों ने कवर कर लिया है। डोंट वरी, अगर आपको ऐसा लगता है कि कुछ मिस हो गया तो मैं वो कल के लेक्चर में भी कवर कर लूँगा। ओके, आपको कोई भी current affairs नहीं छूटेगा दोस्तों, ये मेरा वादा है। इसके अलावा भी हम मंथली कवरेज का भी एक मैं एम सी क्यूज़ बनाऊंगा जहाँ पे हम टॉप 300 एम सी क्यूज़, बेस्ट एम सी क्यूज़ को डिस्कस करेंगे जो कंप्लीट मंथ के रहेंगे। वो भी आपको एग्जाम में बहुत मदद मिलेगी दोस्तों। कि बस आपका एक ही काम है कि आप हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके, तो चलिए मिलता हूँ मैं आपको अगले लेक्चर में कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। Take care, stay safe, thank you so much.